UP Tak के सब्सक्राइबर्स अब 50 लाख, आपका धन्यवाद। Ayodhya के गोसाईगंज विधानसभा क्षेत्र में कल से दो बाहुबलियों के बीच जंग का माहौल बन गया है। इसके पीछे की सबसे बड़ी वजह यूपी की मौजूदा सियासत है। यूपी के बड़े बाहुबलियों में शुमार अभय सिंह यहां से समाजवादी पार्टी के प्रत्याशी हैं, जबकि Ayodhya जनपद के बड़े बाहुबलियों में शुमार Indra Pratap Tiwari उर्फ खब्बू तिवारी की पत्नी मौजूदा 2022 के विधानसभा चुनाव में उनकी प्रतिद्वंदी हैं। लिहाजा बाहुबलियों के इस जंग में Ayodhya की गोसाईगंज विधानसभा सबसे अधिक, सबसे ज्यादा चर्चा में है और आए दिन टकराव की खबरें भी सुर्खियों में रहती है। नमस्ते, मेरा नाम है गौरव कुमार पांडे और आप देख रहे हैं UP Tak. लेकिन इस बीच कल के विवाद को जान लेना भी बहुत महत्वपूर्ण है। Ayodhya की सबसे संवेदनशील गोसाईगंज विधानसभा में शुक्रवार की रात दो बाहुबलियों के बीच राजनीतिक वर्चस्व को लेकर ऐसी भिड़ंत हुई कि गोलियां भी चली, गोलियां, गाड़ियां भी टूटी, गाड़ियों के शीशे भी टूटे और थाने पर पथराव तक हुआ। यह घटना शुक्रवार की देर शाम लगभग 9 बजे के आसपास महाराजगंज थाना क्षेत्र के नेव कबीरपुर चौराहे के पास का है। उस समय घटित हुई जब सपा प्रत्याशी अभय सिंह और भाजपा प्रत्याशी Arati tiwari के समर्थक विकास सिंह का काफिला आमने सामने आ गया। इस दौरान एक दूसरे के काफिले पर पथराव से लेकर गोलियां तक चली। इस बात बात इतनी बढ़ गई कि घटना के बाद स्थानीय महाराजगंज थाने में पथराव तक हुआ, जिसके बाद पीएसी तैनात करनी पड़ी और एसएसपी शैलेश पांडे समेत सभी आला अधिकारी मौके पर पहुंच गए। अब इस मामले में समाजवादी पार्टी प्रत्याशी अभय सिंह को गिरफ्तार कर लिया गया है। आइए जानते हैं क्या कहते हैं सपा प्रत्याशी अभय सिंह। गोसाईगंज विधानसभा से सपा के टिकट पर चुनाव लड़ रहे बाहुबली प्रत्याशी अभय सिंह का आरोप है कि उनके काफिले पर जनसंपर्क के दौरान सामने आ रहे Arati tiwari के लोगों ने फायरिंग और पथराव किया, जिसमें बड़ी मुश्किल से उनकी और उनके लोगों की जान बची। अभय सिंह का यह भी आरोप है कि पुलिस ने इस घटना को गंभीरता से नहीं लिया। अब आइए जानते हैं खब्बू तिवारी की तरफ से क्या कहा गया। भाजपा प्रत्याशी Arati tiwari के समर्थक विकास सिंह का आरोप है कि नेव कबीरपुर चौराहे पर वो चुनाव प्रचार कर रहे थे, उनके साथ 4 से 5 गाड़ियां ही थी। इसी बीच उनकी गाड़ियों पर सपा प्रत्याशी अभय सिंह के लोगों ने पथराव शुरू कर दिया। यहां तक कि उनका आरोप है कि पथराव के दौरान फायरिंग शुरू हुई और सपा प्रत्याशी अभय सिंह खुद फायरिंग कर रहे थे। आपको बता दें कि अभय सिंह और इनके बीच जो है दो बार वर्चस्व को लेकर विवाद हो चुका है। लेकिन यहां बेहद महत्वपूर्ण यह है कि आखिरकार ये विवाद की असली वजह क्या है। दरअसल 2012 में अभय सिंह समाजवादी पार्टी के टिकट पर तत्कालीन फैजाबाद जनपद की गोसाईगंज विधानसभा सीट से समाजवादी पार्टी के विधायक थे। 2017 में भाजपा और अपना दल के गठबंधन के प्रत्याशी Indra Pratap Tiwari उर्फ खब्बू तिवारी ने अभय सिंह को पराजित कर यह सीट भाजपा के खाते में डाल दी थी। 2022 के विधानसभा चुनाव में एक बार फिर ये दोनों आमने सामने हैं। यह बात अलग है कि धोखाधड़ी के एक मामले में इंद्र प्रताप उर्फ खब्बू तिवारी Ayodhya कारागार यानी जेल में बंद है और उनकी जगह भाजपा ने उनकी पत्नी Arati tiwari को अपना प्रत्याशी बनाया है। अब ऐसा नहीं कि अभय सिंह जो है वो कमजोर हैं, यूपी के कई जेलों में वो वक्त गुजार चुके हैं। अभय सिंह ने यूपी की अलग-अलग जेलों में लंबा वक्त बिताया है और चुनावी हलफनामे में गंभीर धाराओं में दर्ज दस मुकदमों का वर्तमान में जिक्र किया है। धोखाधड़ी के मामले में एमपी एमएलए कोर्ट से सजा होने के बाद इंद्र प्रताप उर्फ Khabbu Tiwari अपनी विधानसभा सदस्यता पूरी नहीं कर पाए और चुनाव के पहले ही विधानसभा से निलंबित होने के बाद भाजपा प्रत्याशी के रूप में अपनी पत्नी Arati tiwari के जरिए गोसाईगंज विधानसभा सीट से ताल ठोक रहे हैं। तो इस विवाद की शुरुआत कल से नहीं, इस विवाद की शुरुआत पहले हो चुकी है, लेकिन इस पूरे विवाद के पल पल के अपडेट्स हम आपको देते रहेंगे। आप पढ़ते रहिए UP Tak की वेबसाइट, जिसका लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, और तमाम वीडियोस को देखने के लिए आप देखते रहिए UP Tak.